आज किसानों के साथ सरकार सातवी बार अपचारिक तौर पर बातचीत करने जा रही है सरकार उमीद कर रही है कि आज किसानों के साथ साथ थक बातचीत होगी और समधार निकलेगा दोपहर दो बजे बातचीत शुरू होने वाली है इसे पहले किसानों ने सरकार को चार बिंदूओं पर फोकस करने के लिए कहा है, किसान चाहते हैं कि सरकार सबसे पहले इन चार बिंदूओं पर बात करें, खेती कानून को वापस कैसे लिया जाए, ये सबसे मुख्ये उनमें शान, मुख्ये तोर पर इन बातों में शामिल है अलाकि सरकार किसानों को जरूरी संशोधनों को लेकर मनाने की कोशिश एक बार फिर से करीगी कुछ देर पहले रक्षमंत्री राजना सिंग ने भी आज इस मसले पर समधान की उम्मीद जताई है तो दोपे हैं धाई बजे मीटिंग होनी है अको देश के किसानों के लिए गडैबों के लिए हम पूरी तरस संबेद संबेद मशीर है उनका किस्थ हमारा किस्थ है उनकी पीड़ा हमारी फीड़ा यचा इतना मैं चैय सकता हूँ कि ईक है क्उट को लेकर कुछ टाक्तों के दौरा एक गलस वहमी हमारे किसान भाईयों के अंदर पैदा करने की कोशिश की गई है हमारी यह कोशिश है कि हम उस गलस वहमी को दूर करें हमने भी बहुत सारे किसान भाईयों से बाच्छित कि और मैं पुनह है विनमरतापूर वक्षां जोड़ कर कहना यह रध्याता हूं अपने किसान भाईयों से हैं के आप सरकार के प।ेंदियों के साथ बैठ रहे। बैठ्छिए नधी तर्क हिं तर्क कर ए क्लाज-वाई डिस्कशन करिए हाना मैं मैं से अट आँसा बड़ता हूं कि बाच्छित नहीं की जानी चाहिए है तरकों के आधार पर बाचीत की जानी शाहिए, और इडी सचमुछ सरकार को लगेगा कि हमें इस कलाज में संसोधन करने की जो पुरत है, तो सरकार हो संसोधन करने को तयार है। तरकों के जानी शाहिए, तो सरकार की तरफ से साफ है, और रक्षा मंत्री की तरफ से जो संकेत दिया जा रहा है, तमाम बाते कही जा रही हैं, वो इस तरीके से कही जा रही हैं, कि आप आईए बाचीत कीजिए और सिर्फ अपने रुख पे अड़े ना रहें, तो हमारे साथ कई सारे किसान भी हैं, उनसे बात करें, रक्षा मंत्री कह रहे हैं, कि बिंदूवार तरीके से बात चीत होनी चाहिए, जिस तरीके से आप लोग बिलवापसी प्यारे हुआ हूं, नहीं हम तो बिलवापसी की मांग है सुरू से, हमने तो कोई निगा के हम बिलवार चिरच